हाय गाइस, मेरा नाम है साहिल खन्ना और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ है Credit Suisse बैंक की। तो भाई कल तो बुरा हाल था उनका, क्योंकि पहले खबर निकल के आई कि वो लोन ले रहे हैं, उसके बाद में खबर निकल के आई कि हम लोन नहीं दे सकते, लोन रिस्की है। फिर आज की अगर हम बात करके चले तो आज कहा गया कि 24 बिलियन डॉलर वो ले रहे हैं Swiss central bank से। फिर उसके बाद खबर निकल के आई 54 बिलियन डॉलर वो ले रहे हैं Swiss central bank से। तो अब देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है, पर इसकी वजह से मार्केट प्राइस बढ़ता हुआ दिखाई दिया। तो जब स्टार्टिंग की बात करके चले तो एक टाइम ऐसा था 35% के आसपास इनके रेट बढ़ गए थे। और स्विस की बात करके चले तो भाई स्विस में Google के जो स्टाफ है वो वॉकआउट कर रहे हैं ले ऑफ के रिगार्डिंग। बेसिकली Google ने 200 से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ निकाले और 2000 से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ को बोला आप रह सकते हो पर आपको सैलरी कम लेनी पड़ेगी, सिंपल सी बात, और आपको कम घंटे काम करना पड़ेगा। बेसिकली हमारे पास आपके लिए ज़्यादा काम नहीं है। अब इसके चक्कर में स्टाफ वॉकआउट कर रहे हैं, कह रहे हैं भाई ये सही नहीं है, ये नहीं है, ठीक है। पर अगर वॉकआउट कर रहे हो तो ये भी याद रखना, अगर कंपनी ने निकाल दिया तो शायद नौकरी भी ना मिले, क्योंकि टाइम उतना अच्छा नहीं है इस टाइम पे नौकरी के लिए। अगली खबर, Ashneer Grover की जो वाइफ है उन्होंने 2.8 करोड़ रुपीस का एडवांस टैक्स पे किया है। तो one of the highest female tax payer है, ऐसा Ashneer Grover ने बताया। उन्होंने बोला ये सब कुछ इसलिए हो पाया क्योंकि उनकी वाइफ बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रही है startups के अंदर। अभी जो ये टाइम चल रहा है जहाँ पे startups अच्छे रिटर्न नहीं देती, उनकी startups रिटर्न दे रही है। अगली खबर USDC की है। तो तीन दिन के अंदर जो सेकंड लार्जेस्ट स्टेबल कॉइन है उनसे इन्वेस्टर्स ने तीन बिलियन डॉलर निकाल लिए थे। बेसिकली USDC एक डॉलर से पैक्ड है कि मतलब एक डॉलर की वैल्यू इज़ वन USDC। पर जैसे ही सिलिकॉन वैली बैंक वाला कोलैप्स हुआ तो बहुत सारे क्रिप्टो इन्वेस्टर्स ने पैसा निकाल लिया। तो कहा गया तीन बिलियन डॉलर निकाले गए, जिसकी वजह से ये इशू आया था कुछ टाइम के लिए, पर अब के टाइम पे ये रिजॉल्व हो चुका है। तो आप ये यूज़ करते हो ये स्टेबल कॉइन्स है इनको किसी भी जगह पे पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए, क्योंकि पैसे कम लगते हैं ट्रांजिशन टैक्स। जिनको नहीं पता ये कह सकते हो आप गलत तरीका है या फिर पैसे ट्रांसफ़र करने का, मतलब हमारी गवर्नमेंट तो अलाउ नहीं करती है पर कई लोग करते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए मुझे अपने एक यूएस वाले क्लाइंट से इंडिया में पैसे लेने हैं, तो पहली बात तो वो जब पैसे मुझे ट्रांसफ़र करेगा उसमें दो दिन भी लग जाते हैं, तीन दिन भी लग जाते हैं। उसके बाद उसके ऊपर एक अच्छा खासा चार्ज लगाता है बैंक फ़ीस के नाम का। पर अगर मैं क्रिप्टो की फॉर्म में लेना चाहूँ तो बहुत ही नॉमिनल के अंदर हाथ के हाथ पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा और हाथ के हाथ मैं उसको कन्वर्ट कर सकता हूँ। और सबसे बड़ी बात, क्रिप्टो का नुकसान डर ये है होता था पहले, नॉर्मल क्रिप्टो की अगर हम बात करके चले, मुझे उसने भेजे दो लाख रुपए एग्जाम्पल के लिए, और जब मेरे पास आए हुए तो मैंने अभी निकालने में दस मिनट दूर कर दिए, वो दस परसेंट घट गया।
या दस परसेंट बढ़ गया, कुछ भी हो सकता है। फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा होता था, इसलिए डर लगता था, पर स्टेबल कॉइन्स उस चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं। पर कहानी ये है, क्या कम बैंक्स इसको चलने देंगे? क्योंकि बैंक्स ने अपने कॉइन्स भी निकाल, मतलब अपना क्रिप्टो भी निकालना शुरू कर दिया है। अगली खबर Stripe की है, तो Stripe की वैल्यूएशन ऑलमोस्ट आधी हो गई है। अभी उन्होंने 6.5 बिलियन डॉलर रेस किए हैं 50 बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन के ऊपर। और लास्ट राउंड की अगर हम बात करके चले, उस टाइम पे वो 95 बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन के ऊपर थे मार्च 2021 के अंदर। पहला डाउन राउंड देखने को आपको मिल रहा है। Stripe जैसी company almost 50 percent down round कर रही है। डाउन राउंड यही कहते हैं कि जब कंपनी की वैल्यूएशन घटती है, तो अभी ये जस्ट शुरुआत है। और ये अगर आप Business News फॉलो करते हो, मैं ऑलमोस्ट पाँच छः महीने से बोल रहा हूँ कि अब डाउन राउंड की शुरुआत होगी। बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस है, मतलब स्ट्रॉन्ग चांसेस है, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है, ये मेरा ओपिनियन है, पहले बोल रहा हूँ कि कोई बड़ी कंपनी बंद हो सकती है इंडिया के अंदर, बड़ी startup unicorn जिसको हम बहुत सुन रहे हैं। आसमी बाजार जैसा कांड हुआ था, वैसा कुछ कांड हो सकता है। इंटेलेक्चुअल इंडीज पे मैंने वीडियो बना रखी है आसमी बाजार की, जिनको जानना है वो देखना, समझ में आएगा कि कितनी बड़ी चीज़ थी। अगली खबर ED की है, तो उन्होंने एक डेटा रिवील किया जहां पे ऑलमोस्ट तीन परसेंट के आसपास मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस चलते हैं एम एल एज, एम पीज़ के ऊपर। ये बात चल रही है जो लोग अभी के टाइम पे रूलिंग पार्टी के अंदर है या फिर पहले थे, अभी करेंटली है या फिर एक्स थे। अगर मैं नंबर्स की बात करके चलूँ तो ऑलमोस्ट 5906 केसेस के अंदर 176 केसेस है जो कि इस कैटेगरी के अंदर आते हैं, और ये डेटा है थर्टी वन जनवरी 2023 का। अगली खबर Zee की है, तो Zee ने एग्री किया है IndusInd Bank के 83 करोड़ के जो ड्यू है उसको देने के लिए। IndusInd Bank ने इंसॉल्वेंसी की प्रोसीडिंग करवा दी थी भाई इस बैंक इसके थ्रू Zee के लिए कि भाई इसको बंद कराओ, ये दिवालिया घोषित करो, ये ऐसा हो गया वैसा हो गया। अब ये दे रहे हैं और ये पैसा देने के बाद में फिर वो डील प्रोसीड होगी जिनको याद नहीं है, कई लोग हमको अभी ज्वाइन कर रहे हैं। Zee और सोनी की डील हो रही है, तो बेसिकली सोनी Zee को खरीद रहा है, तो सोनी Zee को खरीद लेगा, बहुत बड़ी चीज़ है। तो ये पहले खबर बहुत ज़्यादा चल रही थी, पर अब खबर ये नहीं आ रही थी। रीज़न यही था कि इंसॉल्वेंसी का केस चल रहा था, अब वो सॉल्व हो जाएगा, अब सही होता हुआ दिखाई देगा। अगली खबर रघुराम राजन जी की है, तो इस बार कोई हमारी <laughs> गवर्नमेंट की बुराई नहीं करी है। उन्होंने बोला है जो यूएस फेड है वो पॉइंट टू फाइव परसेंट के आसपास रेट को बढ़ा सकते हैं। Inflation क्योंकि अभी के टाइम पे स्ट्रॉन्ग है, अब अगर बाहर बढ़ेगा तो भाई इंडिया में भी बढ़ेगा, ऐसा देखा जाता है। अगर मैं इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल की बात करके चलूँ तो उनके हिसाब से RBI भी अपनी next monetary policy committee meeting के अंदर, जो कि अप्रैल में होने वाली है, उसके अंदर रेट बढ़ा सकता है। भाई कितना बढ़ाओगे रेट? <laughs> बढ़ता जा रहा है रेट। ठीक है, अच्छी चीज़ है, जिनको एफडी में पैसा रखना है उनके लिए अच्छी चीज़ है अगर देखा जाए तो। अगली खबर, ऑफिशियल्स का कहना है गवर्नमेंट कोई एक्शन ले सकती है जो नॉन एसेंशियल इंपोर्ट्स हो रहे हैं उसके रिगार्डिंग।
बेसिकली गवर्नमेंट कट करने की कोशिश कर रही है जो उनका डेफिसिट है उसको, क्योंकि हम एक्सपोर्ट भी उस लेवल पे नहीं कर रहे हैं और इंपोर्ट भी उस लेवल पे नहीं कर रहे हैं। तो इंपोर्ट को चलो जो जो लेवल की चीज़ों को रोका जा सकता है उसको रोकने की कोशिश की जाए। अगली खबर वर्जिन ऑर्बिट की है, तो उन्होंने अपने ऑपरेशंस को पॉज कर दिया है और अपने स्टाफ को भी जाने के लिए बोल दिया है। बेसिकली अभी उनको अपनी सैटेलाइट लॉन्च करनी थी यूके के अंदर, पहली यूके की सैटेलाइट होती है वो जनवरी के अंदर, वो मिशन फेल हो गया। उसके बाद उन्होंने कोई इन्वेस्टमेंट करनी है, उसके रिगार्डिंग उन्होंने बोला है कि हम पूरी टीम को भी होल्ड पे डाल रहे हैं ताकि अभी सोचेंगे हमको क्या करना है क्या नहीं करना। इसका मतलब समझ रहे हो, हो सकता है कंपनी बंद भी कर दे वो। ये लर्निंग है बहुत बड़ी। अब कंपनी बंद करना लर्निंग कैसे हो गई? वो ये हो गई कि आपने इतना पैसा खर्च कर दिया पर आपको दिखाई देता है कि अब ये लॉन्ग रन में नहीं चलेगा, ठीक है, इसको बंद कर दो, सीख लो उस चीज़ से। तो बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है लाइफ के अंदर, ये खाली business की बात नहीं कर रहा, ज़िंदगी की बात कर रहा हूँ। आप एक चीज़ के ऊपर छोटा खर्चा करते हो पर उस छोटे खर्चे को बचाने के लिए आप और बड़ा खर्चा करते हो, फिर उसको बचाने के लिए आप और बड़ा करते हो, एट लास्ट वो सारा पैसा डूब जाता है। अगर आपने एक बार छोटा खर्चा किया, आपको रियलाइज हो गया कि ये चीज़ नहीं है तो छोड़ दो, क्या दिक्कत है, आगे पैसा खर्च करने की जरूरत क्या है। अगली खबर उदय कोटक जी की है, तो उन्होंने बोला जो मैक्रो फैक्टर्स है वो इंडिया के लिए अच्छे हो रहे हैं, ग्लोबल क्राइसिस चल रहे हैं पर इंडिया के लिए अच्छे हो रहे हैं। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, मतलब ग्लोबली बाहर बैंक भी क्रैश कर रहे हैं पर इंडिया के लिए ये चीज़ अच्छी है। अगली खबर वेदांता की है, तो रिपोर्ट्स के हिसाब से वेदांता वन बिलियन डॉलर का क्रेडिट फंड ले सकता है, बेसिकली लोन ले सकते हैं और जो उनके लोन रीपेमेंट है उसके लिए शायद ये लिया जा रहा हो। अगली खबर ये एक समझने वाली खबर है क्योंकि इसके अराउंड हमको आने वाले दो तीन दिन के अंदर कोई बड़ी खबर सुनने को शायद मिल सकती है। वो ये है, जो फ्यूचर रिटेल के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन थे किशोर बियानी जी, उन्होंने अपना रेजिग्नेशन वापसी ले लिया है। अभी उन्होंने इंसॉल्वेंसी कंपनी ने फाइल करी थी, मतलब बैंक्रप्सी के लिए कि भाई दिवालिया घोषित हो गए हम। अब फाइल करने के बाद में उन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन फाइल किया, उसके बाद में अचानक निकल के आया कि नहीं भाई उन्होंने अपनी रजिस्ट्रेशन वापसी ले लिया है। अब ये क्यों किया गया है, क्या फ्यूचर रिटेल के अंदर अभी भी कोई होप है, अभी भी रिलायंस को बिक सकता है? लेट्स सी क्या होता है। अगली खबर Abu Dhabi G forty two करके एक कंपनी है, उन्होंने हंड्रेड मिलियन डॉलर के बाइट डांस के स्टेक खरीदे हैं टू ट्वेंटी बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन के ऊपर। ये बड़ी बात है, टू ट्वेंटी बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन हो गई है इसकी, मतलब मान लो बाइट डांस की अभी इस इतने लेवल की हो चुकी है इस कंडीशन के अंदर, ठीक है। इस कंडीशन का मतलब मैं बोल रहा हूँ इस टाइम पे ग्लोबल सिचुएशन अच्छी नहीं कही जा रही इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। अगली खबर सेलो की है, तो सेलो भी अपना आईपीओ निकाल रहा है। कहा जा रहा है 2000 से 2500 करोड़ रुपए वो रेस कर सकते हैं। ये अच्छी चीज़ है। नॉर्मली मैं आईपीओ की बहुत सारी न्यूज़ नहीं डालता हूँ, पर ये सेलो नाम सुना सुना था, यूज़ किया आपने सेलो पेन when? मैंने तो की है। अगली खबर एचएसबीसी ने जो अभी रिसेंटली एसवीबी बैंक को खरीदा था, जो यूके आर्म खरीदी थी सौ रुपये के आसपास में, तो उसके अंदर उन्होंने दो बिलियन पाउंड डाले हैं अभी। तो बेसिकली जितनी भी दिक्कतें थी उसको रिजॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। अगली खबर, इंडियन फर्म्स स्विफ्ट यूज कर रही है रशिया की पेमेंट देने के लिए, ये बड़ी चीज़ है। अभी बैंक्स के नाम नहीं आए कि किस बैंक के थ्रू ये सब ट्रांसफ़र हो रहा है। भाई यूएस ने सैंक्शन लगा रखा है ग्लोबली स्विफ्ट यूज़ करने के लिए, रशिया के ऊपर सैंक्शन लगा हुआ है, बहुत सारे बैंक यूज़ नहीं कर सकते, पर फिर भी इंडिया से रशिया में स्विफ्ट के थ्रू पैसा जा रहा है। ये तो गलत बात है, मतलब गलत बात बाहर वालों के लिए। <laughs> देखते हैं क्या होता है, किसका बैंड बजता है, कौन सा बैंक फंसता है इसके अंदर, अभी नाम तो नहीं निकल के आया है। अगली खबर इंडिया के एक्सपोर्ट की है, तो फरवरी के महीने के अंदर हमको घटते हुए दिखाई दिए हैं हमारे एक्सपोर्ट। हाँ, अगर इंपोर्ट की बात करके चले वो भी घटते हुए दिखाई दिए हैं। ओवरऑल अभी हमारा डेफिसिट थोड़ा बढ़ा हुआ है, मतलब कंपैरिजन वाइज अगर देखा जाए तो, तो हमारे एक्सपोर्ट्स भी घटे हैं और हमारे इंपोर्ट्स भी घटे हैं। अगली खबर इंडियन स्टार्टअप सेक्टर के अंदर पिछले छः महीने से कोई भी unicorn नहीं आया है नया, और ये ऐसा पहली बार हुआ है पिछले सात सालों के अंदर। और ये देखो सिंपल सी बात ये है, सिचुएशन अभी अच्छी नहीं है। मैं तो ये कहता हूँ कि छः महीने के अंदर ये भी हो सकता है कुछ यूनिकॉर्न्स यूनिकॉर्न्स ही ना रहे, या फिर वो कहेगी भाई नहीं unicorn का टैग तो हमारे पास लगे रहने दो, डाउन राउंड कर लेते हैं, <laughs> ऑफ पेपर डाउन राउंड कर लेते हैं, या फिर क्रेडिट नोट्स में पैसा ले लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं वैसा कर लेते हैं। देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। बाकी इन्वेस्टर्स उतने ज़्यादा भी इच्छुक नहीं है इन्वेस्ट करने के लिए स्टार्टअप्स के अंदर। एकदम लेट स्टेज की बात करके चले और मिड स्टेज की बात करें, अर्ली स्टेज में अभी भी ओपन है। अगली खबर मिनिस्टर्स के हिसाब से जो number of government recognise startups है वो 92,683 पे पहुंच गई फरवरी के महीने के अंदर। तो नंबर ऑफ रिसर्च स्टार्टअप्स बढ़ रही है, फंडिंग घट रही है। अगली खबर, ये बड़ी खबर है, शायद आप लोगों के लिए बड़ी उतनी बड़ी खबर ना हो। नेमचीप और भी बहुत सारे डोमेन प्रोवाइडर्स है, उसको इंडिया के अंदर बैन कर दिया गया है। और नेमचीप एक बहुत जाना माना नाम है और ये नुकसानदायक चीज़ है, बहुत सारे लोगों को इससे दिक्कत आ रही है। भाई उन्होंने डोमेन खरीद रखा था नेमचीप से, अब अचानक ये कांड हो गया है, तो उनका डी एन एस मैप ही नहीं हो रहा, मतलब उनकी वेबसाइट ही नहीं चल रही है, ना वो माइग्रेट कर पा रहे हैं ना कुछ कर पा रहे हैं। बहुत गलत सीन हो गया अगर ये हुआ है तो। बाकी शायद वीपीएन लगा के खोला जा सकता है, ऐसा मुझे लगता है, या फिर डोमेन ही सस्पेंड कर दी गई है। अगर किसी के साथ कोई फंसा है तो नीचे कमेंट में जरूर बताना भाई क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और ये रिस्क वाली चीज़ है, ये जो बड़ी चीज़ है, और मुझे नहीं लगता कि कोई बात कर रहा है इस बारे में। <laughs> जो लोग प्रमोट करते हैं Namecheap Namecheap Namecheap, वो भी नहीं दिखाई दे रहे अभी के टाइम पे। अगली खबर भाई मार्केट की है, तो मार्केट का आप हाल देख सकते हैं। निफ्टी बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, स्मॉल कैप घटता हुआ दिखाई दिया है, हिंदाल्को, टाटा स्टील घटता हुआ दिखाई दिया है, और जहां पे हम हिंदुस्तान यूनिलीवर, एशियन पेंट की बात करके चले वो बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। और इसी के साथ आज की बिजनेस खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग आफ्टरनून जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।